इस वीडियो को अगर आप देखोगे, एक कॉलेज ही पूरा का पूरा फेक था एंड उन स्टूडेंट्स वो स्टूडेंट्स जो है फेक नाम से, एक ही नाम से जो है, एक ही नाम को चेंज करते करते जो है बहुत सारा पैसा जो है लूट लिया गया एंड उस पर जो है कोई एक्शन नहीं लिया गया। हेलो एंड welcome friends, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो लाए। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे nsp के पेमेंट के रिलेटेड। पेमेंट बहुत सारे स्टूडेंट्स का अभी जो है पेंडिंग है। आपकी स्कीम कोई भी होगी, आप किसी भी स्टेट से हो, आपका जो वीडियो है इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। ये वीडियो आप देखोगे तो आपके माइंड में जो भी सारे डाउट्स होंगे वो आज क्लियर होने वाले हैं। एंड साथ में जो सेशन 2023 एंड 24 को आप अप्लाई कैसे करोगे, कब तक कर सकते हो, वो भी आज इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मिले आगे आने वाले अपडेट्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो फ्रेंड्स चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एक ही जो रीजन है आपकी पेमेंट अभी तक नहीं आई, पेमेंट डिले जो हो हुई है उसके लिए एक ही रीजन नहीं है। तो इसके लिए कौन से रीजन है वो आपको बताएंगे। एप्लीकेशन के कारण भी जो है डिले हो रहा है वो भी हो रहा है, बट वो ही मात्र एक जो है यहाँ पे रीजन नहीं है। तो क्या क्या है एंड कब तक आपको पेमेंट मिलेगी एंड जो नया सेशन है वो कब तक ओपन होगा, तो यहाँ पे बताएंगे। Simply first important technical glitches. देखो बहुत सारे जो आपने देखा कि आ, साइट जो है मेंटेनेंस में चल रही थी, बहुत सारे स्टूडेंट जो है लॉगिन नहीं कर पा रहे थे, तो रजिस्ट्रेशन जो है उस पर क्लिक नहीं हो रहा है, रिन्यूअल पे क्लिक नहीं हो रहा है, तो ये टेक्निकल ग्लिच हो रहे, इसके रिगार्डिंग भी जो है पेमेंट डिले होती है। सेकंड पॉइंट वेरिफिकेशन प्रोसेस। देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो है वेरिफिकेशन स्टेप्स जो होते हैं, आप किसी भी स्टेट से हो, फर्स्ट ऑफ ऑल ये नेशनल लेवल की स्कॉलरशिप है तो अकॉर्डिंगली आपका स्टेट एंड उसके बाद आपकी मिनिस्ट्री एंड उसके बाद आपका जो है डिस्ट्रिक्ट, उसके अकॉर्डिंगली जो है बहुत सारे स्टेप्स ऑफ वेरिफिकेशन होते हैं, वो प्रोसेस होने में जो है टाइम लगता है एंड उससे भी जो है डिले होता है। ठीक है, आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं चेक करना, रिचेकिंग करना, जो स्कॉलरशिप की गाइडलाइंस होते हैं वो फुलफिल जब होंगे तभी जाके ये प्रोसेस जो है आगे होती है एंड आपको पेमेंट मिल जाती है। तो ये भी कारण है आपकी पेमेंट का जो है डिले होना। थर्ड यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनसफिशिएंट फंड्स। ठीक है, तो ऐसा भी होता है कि फंड्स के अकॉर्डिंग यानी कि वो जब खत्म होते हैं मींस की पेमेंट डिस्ट्रीब्यूशन जो होती है एंड कुछ परसेंट के स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो लास्ट में बचते हैं, उनके लिए जो है फंड्स अवेलेबल नहीं होते, उससे भी जो है आपकी पेमेंट डिले हो जाती है। एंड उसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव डिलेज। ठीक है, आपने देखा होगा बहुत सारे जो पॉलिसीज है एंड बहुत से सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस है, ऐसे ही जो है गवर्नमेंट के, ऐसे ही जो है गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव बाकी सारे इश्यूज यहाँ पे ये चेंज होते हैं कभी कभार, तो ऐसे इस, इस कारण में भी जो है आपकी पेमेंट जो है डिले होती है। उसके बाद जो है फेक एप्लीकेशंस, ये ओनली एक कारण है। ठीक है, इसी के कारण जो है आपकी पेमेंट डिले नहीं हो रही है। जो मैंने पॉइंट्स बताए वो एग्जैक्टली जो है वो भी कारण हो सकते हैं। एंड ये वेरिफिकेशन जो अभी चल रहा है, फेक एप्लीकेशंस जो है उनको बाहर करना, ठीक है, बहुत सारे इसमें जो है स्टेप्स होते हैं, तो लंबा जो यहाँ पे वीडियो हो जाएगा अगर ये डिटेल्स जो है एक्सप्लेन करने बैठेंगे तो सिंपली यहाँ पे बताएंगे।
आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। प्रीवियस ईयर में जो है मेरिट लिस्ट का एक स्कैम आया था, आपने अगर देखा होगा प्रीवियस ईयर में, तो ऐसे ही करके जो है बहुत सारे स्कैम्स होते हैं, फेक एप्लीकेशंस होते हैं, स्टूडेंट्स जो है फेक अप्लाई करते हैं, या कभी कभार जो है कोई कॉलेज ही, इस वीडियो को अगर आप देखोगे एक कॉलेज ही पूरा का पूरा फेक था एंड उन स्टूडेंट्स वो स्टूडेंट्स जो है फेक नाम से, एक ही नाम से जो है एक ही नाम को चेंज करते करते जो है बहुत सारा पैसा जो है लूट लिया गया एंड उस पर जो है कोई एक्शन नहीं लिया गया। तो ऐसे ही करके अभी जो ये प्रोसेस इसी के रिगार्डिंग चल रहा है, क्योंकि बहुत सारे फेक एप्लीकेशंस, बहुत सारे जो है फेक कॉलेजेस यहाँ पे एनरोल कर रखे हैं एंड उनको रिमूव करना, ठीक है, इस कारण भी जो है आपकी पेमेंट इस साल डिले हो रही है। तो इसके रिगार्डिंग आपको क्या करना है, जब तक नहीं एक पूरा वेरिफिकेशन हो जाएगा एंड आप मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट हो जाओगे एंड जो भी सिलेक्ट हो गए सेंट एंड जो भी सेंट टू पीएफएमएस हुए हैं सिलेक्ट हो गए उनको तो पेमेंट आएगी एंड जिनको टोकन नंबर मिल चुका है अब नया पोर्टल कब ओपन होगा एंड आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। जो भी रिन्यूअल स्टूडेंट्स होंगे जिनको भी टोकन नंबर मिल चुका होगा, जिनको सेंड टू पीएफएमएस आया होगा, वो सिंपली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एंड जो अभी फ्रेश अप्लाई किए हुए तो वो अभी रिन्यूअल अप्लाई नहीं कर सकते, तो इसके लिए जो है कम से कम दो से तीन मंथ्स लग सकते हैं, क्योंकि डिले अभी हो रहा है। जितना जल्दी प्रोसेस यहाँ पे ये सारे प्रोसेस जो हो जाएंगे एंड उतना ही जल्दी नया पोर्टल भी जो है नए सेशन के लिए ओपन हो जाएगा। तो ये था आज का वीडियो, करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया इन्फॉर्मेशन वीडियो को लाइक, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करना एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा।